मित्रो महादेव को भूले बाबा कहा जाता है क्योंकि वो बहुत ही दयालू है, वो बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, महादेव तो इतने भूले हैं कि अगर कोई पूरे मन से बेले पत्र ही चड़ा दे तो वो बहुत ही प्रसन्न हो जाते हैं, भूले नात को तो यदि दाक्षज भी प्रसंन्न कर दे तो वह उसे भी वर्दान दे दीते हैं। इसलिए तो महादेव को भूले बाबा कहा जाता है। भूले नात कहा जाता है । भगवान शिव जब आपसे प्रसंन्न हो जाते हैं। तो आपको कुछ संकेत देते हैं जिने आप जान गए तो आप बहुत ही भाग्यसाली हैं नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका हमारे आरेन स्टोरी चैनल पर पहला संकेत ये है कि जब भी आप महादेव को देखते हैं तो आपका मन खुस हो जाता है और आपको एक असीम सांती का अनुभव होता है उस वक्त आप अपना हर दुखदर्द भूल जाते हो और आपको एकीन हो जाता है कि मेरा चीवन सिव के बिना अधूरा है जब एक भक्त बिना कारड अपने भगवान को देखकर खुस होने लगे तो समझ जाए वो भगवान से जुड़ चुका है और भगवान उससे जुड़ चुके हैं दूसरा संकेत यह है कि आपका समय बदल रहा है यानि आपके जीवन में सुख सांती तरक्की इन सब चीजों की वृद्धी हो रही है और दुख परिशानिया बुरा समय ये सब चीजे धिरे-धिरे खत्म हो रही है आप अपना जीवन खुल कर जी रहे हो पहले से ज़्यादा खुश हो और आपका आत्मविश्वास पहले से बहुत जादा बढ़ गया है और आपको हर काम में सफलता हासिल हो रही है और लोगों के नजर में आपका सम्मान बढ़ता जा रहा है आपका जीवन दिन प्रति-दिन बहतर होता जा रहा है क्योंकि भगवान जब किसी से प् महादेव का हाथ हो तो भला ऐसे इंसान का कोई क्या विगाड सकता है अगर कोई भगवान सीव को खुश कर देता है तो सीव उस इंसान को जीवन भर खुश रखते हैं और हमेशा उस पर अपनी कृपा बनाया रखते हैं तो ऐसे हैं हमारे भोले ना तो मित्रों कैसी लगी आ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए हम आपके लिए ऐसे सनातन धर्म से जोड़ी वीडियो चलाते रहेंगे वीडियो को पूरा देखने के लिए अपका धन्यवाद